तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे होंडा के नए प्रोडक्ट honda elevate के बारे में। और ये बहुत ज़्यादा एस्पायरिंग प्रोडक्ट है, हर किसी को वेट है honda elevate की। और ये प्रोडक्ट होंडा का टर्निंग पॉइंट होने वाला है होंडा की इंडिया में मार्केट के लिए। तो चलिए बात करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव की honda elevate के बारे में कि इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है और कौन सी चीज़ें honda elevate में मिसिंग होने वाली है। तो सबसे पहले तो honda elevate अच्छा डिज़ाइन होने वाला है, यानी कि होंडा HRV से ही ये इंस्पायर्ड डिज़ाइन होगा और काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन होने वाला है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और गुड लुकिंग कार होने वाली है। और जैसा कि आपको पता है डीजल इंजन इसमें नहीं आने वाला, सिर्फ पेट्रोल इंजन ही आने वाला है और हाइब्रिड सिस्टम के साथ। और होंडा का हाइब्रिड सिस्टम बहुत टॉप नॉच है, जिसमें कि गाड़ी अगर सिटी में चलेगी, थोड़ी कम स्पीड पे चलेगी तो वो बैटरी पे चलने वाली है, और इसके साथ ही अगर आप एक्सेलरेशन ज़्यादा देते हैं हाईवे पे तो वो पेट्रोल पे चलती है, जिससे कि आपको माइलेज ज़्यादा मिलती है। कुछ लोगों को होंडा सिटी में काफ़ी अच्छी माइलेज मिल रही है और इसमें भी 18 से 20 तक की माइलेज मिलने की संभावना है, इसीलिए लोग हाइब्रिड की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, इसमें आपको अच्छे जो आजकल टेक फीचर, सेफ्टी फीचर चल रहे हैं वो भी मिल जाएंगे। एडास फीचर आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो इसमें आपको एडास फीचर भी मिलने वाला है, वो आपको मिड वेरिएंट से ही मिलेगा। बाकी कंपनियाँ तो सिर्फ टॉप वेरिएंट में ही दे रही हैं, लेकिन होंडा ऐसी कंपनी है जो कि अच्छे फीचर आपको मिड वेरिएंट से या फिर बेस वेरिएंट से भी ऑफर कर देती है। वो ज़्यादा वेरिएंट्स नहीं लॉन्च करती, चाहे आप होंडा सिटी ले लीजिए, चाहे होंडा अमेज ले लीजिए, सिर्फ 3-4 वेरिएंट ही आपको देखने को मिलेंगे। सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी फीचर आपको टॉप नॉच मिलेंगे। अभी होंडा सिटी भी 5 स्टार रेटिंग है, तो ये भी होंडा सिटी के ही प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाई गई है, तो honda elevate में भी 4 टू 5 स्टार रेटिंग आ ही जाएगी। इसके साथ इसमें एडास फीचर मिल जाएगा, 6 एयरबैग्स मिलने वाले हैं, टायर प्रेशर मॉनिटर मिल जाएगा, क्रूज़ कंट्रोल फीचर मिल जाएगा, ABS, EBD। तो इसके साथ ही इतने ज़्यादा जब सेफ्टी फीचर होंगे तो 5 स्टार रेटिंग क्यों नहीं मिलेगी। अब हम बात करते हैं कि कौन से फीचर आपको इस गाड़ी में मिसिंग मिलेंगे। तो इसमें सिर्फ आपको जो पेट्रोल इंजन मिलेगा हाइब्रिड सिस्टम के साथ, लेकिन इसमें आपको टर्बो पेट्रोल नहीं मिलेगा जो आजकल लोग चाह रहे हैं। जैसा कि इसके राइवल क्रेटा या फिर सेल्टोस में एक टर्बो पेट्रोल भी मिल रहा है, वो इसमें नहीं मिलेगा। इसमें सिर्फ 1.5 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल मिलने वाला है। अगर आप इंटीरियर चाहते हैं काफ़ी बढ़िया हो, जैसे कि बाकियों में बड़ी बड़ी टच स्क्रीन या फिर कंबाइन MID मिल रही है, या फिर 10.25 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल रहा है। अब तो टाटा भी अपग्रेड कर रहा है, लेकिन honda elevate में हो सकता है कि आपको वही 8 इंच की पुरानी टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम ही देखने को मिले। अगर 10 इंच मिल जाती है तो बहुत बढ़िया बात है। इसमें आपको सिर्फ पेट्रोल ही मिलने वाले है ऑप्शन, CNG भी नहीं मिलेगा और डीजल तो भूल ही जाइए। डीजल तो वैसे इंडिया में 2027 तक बंद होने वाला है। अगर बात करें पेनरोमिक सनरूफ तो इसमें आपको क्रेटा में पेनरोमिक सनरूफ मिल रही है, सेल्टोस में भी अब पेनरोमिक सनरूफ आ रही है, लेकिन honda elevate में आपको स्मॉल सनरूफ देखने को मिलेगी। तो ये एक तरह का नेगेटिव पॉइंट होने वाला है। तो दोस्तों ये कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव थे। अब लास्ट में बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड Price की। तो एक्सपेक्टेड Price इसका तकरीबन ग्यारह, साढ़े ग्यारह लाख रुपए से स्टार्ट होना चाहिए, जो कि इंट्रोडक्टरी Price है। बाद में हो सकता है Price बढ़ भी जाए और तकरीबन 20 लाख रुपए तक चले जाएगा। तो आपको honda elevate का कितना वेट है कमेंट करके ज़रूर लिखें और कितना एक्सपेक्टेड Price होना चाहिए ये भी बता सकते हैं। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.